Hey guys, welcome to School for Studies. इस वीडियो में मैं zakat के बारे में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करूंगी और ये अक्सर ppsc के पेपर्स में भी, एनटीएस में भी और एमपीटी में भी रिपीट हुए हैं। zakat zakat islam का एक रुकन है, यानी कि अरकान islam में से एक है। Zakat is the fourth pillar of Islam. Zakat का क्या मतलब है? Zakat means to purify. Zakat was made compulsory in two A dot H dot. A dot H dot का मतलब है एनो हिजरी, यानी कि दो हिजरी में zakat जो है वो फ़र्ज़ हुई थी। Word Zakat occurs thirty two times in Quran. Quran पाक में zakat का जिक्र बत्तीस बार आया है। Person who is liable to pay Zakat is called साहिब निसाब, यानी कि वो शख्स जो कि इस काबिल है कि वो zakat दे सकता है, यानी कि उसे हम साहिब निसाब कहते हैं। Zakat इम्प्लीमेंटेड ऑन नाइन हिजरी, यानी कि zakat जो है फ़र्ज़ दो हिजरी को हुई थी, लेकिन इसके ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन थी वो नौ हिजरी को स्टार्ट हुई थी। इसके बाद हम मसारिफ़ zakat are mention in सूरह तौबा आयत नंबर सिक्सटी। मसारिफ़ zakat का जिक्र कुरान पाक की किस सूरा में है? सूरा तौबा में है और आयत नंबर सिक्सटी में है। फॉलोइंग are मसारिफ़ zakat अकॉर्डिंग टू होली कुरान के मसारिफ़ zakat कौन कौन से हैं? आठ मसारिफ़ zakat हैं, जिसमें फ़ुकरा, मसाकीन, आमिलीन, इसके अलावा मुअल्लफ़ातिल कुलूब है, फिर रिकाब, गारिमीन, फ़ी सबीलिल्लाह और फिर इब्न सबील है। फ़ुकरा तो वो होते हैं ना जिनके पास रोटी, कपड़ा और मकान, ये वाली ज़िंदगी की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं ये ना हो। मसाकीन के पास ये वाली ज़रूरियात होती हैं, लेकिन ये कि उनके पास ए, किसी और वजह से जो है वो पैसे नहीं होते। आमिलीन वो होते हैं जो zakat इकट्ठी करते हैं, तो हम उनको भी zakat दे सकते हैं। मुअल्लफ़ातिल कुलूब कौन से लोग हैं? जिन्होंने नया नया अभी islam कबूल किया होता है, अभी islam की तरफ ही इंक्लाइंड होते हैं। फिर रिकाब यानी कि ग़ुलामों को भी zakat दी जा सकती है। गारिमीन, गारिमीन का मतलब है जो शख्स जो है वो जैसे किसी से उसने लोन लिया है, उसने जो है वो उसको पे करना है, तो उसको भी हम दे सकते हैं। फ़ी सबीलिल्लाह यानी कि जिहाद की राह में भी हम दे सकते हैं। इसके अलावा इब्न सबील यानी कि जो ट्रैवलर्स हैं, जो मुसाफिर हैं, उनको भी हम zakat दे सकते हैं। Not eligible for Zakat, ऐसे कौन से लोग हैं जिनको zakat नहीं दी जा सकती? जैसे कि मस्जिद की तमीर के लिए नहीं दी जा सकती, सैयद को नहीं दी जा सकती। किस लिए? क्योंकि सैयद को तोहफ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो zakat क्यों नहीं दी जा सकती? क्योंकि zakat जो है उनको दी जाती है जिनके ऊपर हम तरस खा कर देते हैं, जिनके पास वो बुनियादी ज़रूरियात नहीं होती। इसके अलावा वाइफ जो है वो हस्बैंड को नहीं दे सकती और हस्बैंड वाइफ को नहीं दे सकता और बच्चे जो है वो अपने पेरेंट्स को नहीं दे सकते और ना ही चिल्ड्रन को zakat दी जा सकती है। Who is liable to Zakat? आप जो यानी कि zakat जो है किसके ऊपर फ़र्ज़ है, किन किन चीज़ों के ऊपर जो है वो दी जा सकती है? तो ये एनिमल्स के ऊपर दी जा सकती है, गोल्ड के ऊपर दी जा सकती है और सिल्वर के ऊपर दी जा सकती है। अब है अमाउंट ऑफ zakat. गोल्ड के ऊपर जैसे कि अगर आपके पास साढ़े सात तोले सोना है।
या फिर आपके पास साढ़े बावन तोले चांदी हो, आपके पास अगर चालीस बकरियां हो या फिर तीस आपके पास गायें हो या फिर पाँच ऊँट हो, तो तब जो है आपके ऊपर zakat फ़र्ज़ है। यानी कि जैसे कि अगर आपके पास साढ़े बावन तोले सोना है तो आपके ऊपर zakat फ़र्ज़ है, या फिर अगर आपके पास चालीस बकरियाँ हैं तो तब आपके ऊपर zakat फ़र्ज़ है। तो क्रॉप्स के ऊपर किस तरह के, जैसे कि थर्टी माउंड है यानी कि तीस मन, तो उशर जो है एक तो होता है ना कि अगर आपके पास अपनी ही ज़मीन है यानी कि नेचुरली आपकी अपनी है तो उसके ऊपर उशर लगता है और ये होता है वन बाय टेंथ। लेकिन अगर आपने किसी और की ज़मीन के ऊपर जो है वो फसल काश्त की है यानी कि आर्टिफिशियली इरीगेटेड लैंड है तो उसके ऊपर वन बाय ट्वेंटियथ जो है वो उसके ऊपर लगता है कि आपने इतनी जो है उसमें से zakat देनी है। तो zakat की रेशो क्या है? zakat की रेशो जो है टू पॉइंट फाइव परसेंट है। तो इसके अंदर हमने देखा कि zakat का बेसिक पर्पज़ क्या होता है, टू प्योरीफाई, तो और zakat की रेशो क्या है, टू पॉइंट फाइव परसेंट है। हमने अमाउंट ऑफ zakat को डिस्कस किया और zakat किन लोगों को दी जा सकती है और किन लोगों को नहीं दी जा सकती। So thanks for watching.